सदर्विधायक और आयोजक रवी शर्मा ने नगरवासियों को बारात के लिए आमंत्रित किया है समाधान कार्याले परायोजित प्रेसवारता में चानकारी देते हुए सदर्विधायक ने बताया कि इस बारात की शुर्वात 2007 में मंदिर को अतिक्रमण मुक्त कराने के उद्देश्य से की गई थी अब मंदिर अतिक्रमण मुक्त हो तो चुका है लेकिन बारात परंपरा और आस्था बन गई है विधायक ने कहा कि बारात अब जहांसी की बारात का रूप ले चुकी है उन्होंने बताया कि बारात की शुर्वात पराता दस बजे मुरली मनुहर मंदर से प्रारंब होगी जो मालेंते रहा मानिक चौक, रानी महल, मिनर्वा, सयर गेठ होती होई मडिया महादेव मंदिर पहुचेगी मरिया महादेव की सिब बारात का सुलेवा साल है जहांसी जिसे हम कासी भी कह सकते हैं यहां पर जब गुसाई राजाओं का सासन होता था तब गुसाई भगवान सिब को अपना आरात दे मानते थे उन्होंने जहांसी में बहुत भब सिबालेव की स्थापना की थी उसमें से एक मडिया महादेव का सिबाले भी है वो सिबाले में पूर्ब में कुछ लोगों ने कब्जे कर दखे थे बहुत कमर मुक्ति के लिए चलावयान चलाया गया था इसमें लोगों नेक्से बरात कायो जना आई से स्कूला वर्ष्पूल सुरू किया था उड़्देश में हम लोग सफ़र हुए और वो मंदिर अत्कमर से बुक्त हुआ उसमंदिर की उसमंदिर की उसम्री मर्श जनासी निकलती है तो जहसी के सभी लोगों की आप वबाना हुग गया। सबकी आश्था का केंद है वह मंदिर है वह भरात मुल्ली मर्वमंदिर से सुनी होकर के मालेनों का चोरहा मानिक शौक सिंधी चोरहा से गासर रानी महल होते हुए जिसमें प्राइब रूमते हूए हरो महादेर पिनारे लगाते हूए चलते हैं कई सारे डीजिय होंगे कई सारे बैंड होगे और जगह जगह वराद का नासी में लगवात फागत करते हैं वह से बराद विश्चे दूतर सिवरात्री के अपसर पर एक खासी की भब बराद के रूप में निकलती है उसी को लेकर के आज आप से बाता है लोग तो स्वाइस पूर्त भाव से आते हैं जो भगवान भोले नात के वक्त हैं तो वहाँ पर संख्या का गिनना संभव नहीं हो पाता है चुकि बराद बहुत लंबी होती है अपडेट मीडिया के लिए छासी से हर्श शर्मा की रिपोर्ट